परिवार ऑब्वियसली जुड़ा हुआ है, आपकी बेटियां, आपके बेटे आपके साथ। बीच में हम लोग को सुनने गया कि फलक और शफक के बीच में दरारी आ चुकी है, दोनों इतने करीब नहीं रहे हैं, और फिर शायद आपने उनको वापस मिलाया, उसके बारे में बताइए ना।
ये बहुत डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है। मैंने अभी अभी आपको बताया कि हर बच्चे की अपनी एक पर्सनालिटी होती है। तो शफक इंट्रोवर्ट रही शुरू से, वहाँ से आने के बाद यहाँ पे बहुत सारा नाम मिला, फेम मिला, अल्हम्दुलिल्लाह, काम मिला। तो आ, कुछ चीज़ें ऐसी रही कि जैसे छोटी छोटी चीज़ें होती है ना, उसकी भी उम्र बहुत कम थी उस वक्त में, तो उसको लगा कि कुछ रोक टोक हो रही है, मुझे मेरे हिसाब से जीना है और मुझे इंडिपेंडेंट डिसीजंस लेने हैं, जहाँ पे शायद उसको लगता था कि मैं रोक टोक करती हूँ। ये आपने बहुत डिफ़िकल्ट क्वेश्चन पूछ लिया मुझसे। ये आपने मुझसे ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया कि जिससे निकलने के लिए मुझे आठ साल लगे।
छोड़ देते आंटी, छोड़ देते ये वाला सवाल। हाँ
नहीं, इस सवाल का जवाब भी ज़रूरी है, क्योंकि बीच में जो लोगों ने कहा है, जो बोला है, मुझे लगता है क्लेरिफिकेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रिश्ते रिश्ते होते हैं, रिश्ते कभी टूटते नहीं हैं। गलतियाँ सबसे होती हैं, हर बार ना तो बच्चे सही होते हैं और हर बार ना माँ बाप सही होते हैं। ये मैंने रियलाइज़ किया है। अगर उस वक्त में मेरी बच्ची मेरी किसी चीज़ की वजह से घर छोड़कर गई थी, तो शायद मैं भी वहाँ पे कहीं ना कहीं थोड़ी सी गलत थी, जो मैंने उस टाइम पे एक्सेप्ट नहीं किया था। बट उसके जाने के बाद मैंने एक्सेप्ट किया कि क्यों, कहाँ, तो मैंने एक्सेप्ट किया कि हर बच्चा अलग पर्सनैलिटी है, मैं उसको फलक के साथ कंपेयर नहीं कर सकती, मैं उसको शीज़ान के साथ कंपेयर नहीं कर सकती, वो शफक है, उसकी पर्सनैलिटी अलग है, लेकिन वो बहुत अच्छी है। मुझे उसके साथ, उसकी पर्सनैलिटी के साथ, उसकी तरह से रहना था।
सिर्फ एक वो मिसअंडरस्टैंडिंग, एक, एक एज होती है ना बच्चों की, जिस एज के अंदर उनको लगता है कि बस हम ठीक हैं, और उसी एज के अंदर हम पेरेंट्स को ऐसा लगता है कि बस हम ठीक हैं। तो मुझे लगता है कि वो जो हम ठीक हैं वाला जोन है बच्चों का और पेरेंट्स का, जब वो आपस में टकराता है, क्लैश होता है, तो हमारे रिश्ते बच्चों के साथ तभी टूटते हैं। और वो मैंने रियलाइज़ किया कि ये हुआ है, ये मुझसे हुआ है। बट हमारे बीच में ऐसा जो भी कुछ न्यूज़ में आया, जो भी कुछ निकला, मुझे नहीं पता वो क्यों हुआ और किस लिए हुआ, नो नो, लेकिन हमारे बीच में ऐसा कभी कुछ नहीं रहा कि जिसकी वजह से मैं शर्मिंदा हूँ कि मेरी बेटी ने ऐसा किया। नहीं, उसने जो किया वो उसकी एज थी, वहाँ पे मैं भी गलत थी, हम पेरेंट्स भी गलत होते हैं और हमें ये समझना बहुत ज़रूरी है। एक्चुअली सफ़र अकेला बच्चा नहीं करता, हम भी करते हैं। और हम हमेशा ये बोलते हैं हमारे बच्चे ने ये किया, तुमने हमारे बारे में सोचा, हमारे बच्चे के बारे में क्या हमने सोचा, उसने ऐसा अगर फैसला लिया तो क्यों लिया, कुछ तो होगा ना, कुछ तो थोड़ा सा ही होगा, कहीं तो समझने में चूक हो गई कहीं, तो वो एक छोटा सा जो होता है वो हुआ, जिसकी वजह से हम में डिस्टेंस आया। लेकिन चीज़ें ठीक हुई। एक फिर से ऐसा वक्त आया जहाँ पे हमें ज़रूरत थी, ज़रूरत से ज़्यादा, मतलब ज़रूरत इन द सेंस हमें इमोशनल, हमारे नीड थी, हमें, मुझे मेरे चारों बच्चों की ज़रूरत थी और उसको किसी ने कहा नहीं, खुद आई और वो सारी चीज़ें ठीक हो गई।
इमोशनल थी, नीड थी, हाँ, हाँ।
कोई अभी तक भी कोई गिला शिकवा नहीं है, कोई पूछना नहीं है, क्योंकि क्या होता है कि जब हम गलती करते हैं, या जैसे मैंने कहा कि हर बार पेरेंट्स भी सही नहीं होते, पेरेंट्स रियलाइज़ नहीं करते, हम लोगों में एक्सेप्टेंस की बहुत कमी होती है।
और मैं ये कहना चाहता हूँ कि बड़प्पन आप में भी है कि आप ओपनली कहते हैं कि पेरेंट्स भी गलतियां करते हैं।
एग्जैक्टली, करते हैं।
और उसमें भी बड़प्पन है kehekshan जी, क्योंकि आप अपना मिस्टेक एक्सेप्ट कर रही हैं।
हाँ,
एंड दैट इटसेल्फ शोज कि एक्सेप्ट करना अपना मिस्टेक्स भी करेज दिखाता है। और वो खुद आई और उन्होंने बहुत टाइट हग दे दिया आपको।
हग नहीं दिया, वो रो रही थी और मैं भी रो रही थी, हम रो रहे थे बस। हमसे अल्फाज नहीं निकल रहे थे, हम दोनों रो रहे थे।
मैंने उसको सॉरी बोला, सॉरी बेटा, मुझे माफ़ कर दे, आई लव यू, कोई पुरानी बात नहीं, कुछ नहीं, फिर से स्टार्ट करते हैं, छोड़ दे। और फिर से सब ठीक हो गया। और, और मुझे लगता है कि पहले से ज़्यादा अच्छा हो गया।
शीज़ान भी बहुत कठिनाइयों को झेला है, देखा है। उस वक्त परिवार स्ट्रांग थी एक साथ?
पूरी तरह, पूरी तरह स्ट्रांग थे। सबसे बड़ी चीज़, हम में हिम्मत तब आती है जब हम सही होते हैं। अगर हम गलत होते हैं तो हम में हिम्मत नहीं आती, क्योंकि आप सबसे झूठ बोल सकते हैं। आप शीशे के सामने जब खड़े होते हैं ना, आप अपने आप से झूठ नहीं बोल सकते। हम कभी झूठे नहीं रहे, हमने कभी झूठ बोला ही नहीं। जो सच था वो सच था। सच अपने आप में बहुत बड़ी हिम्मत है। वही हिम्मत हमारे अंदर रही। बहुत कोशिश करी टूटने की, तोड़ने की, बहुत नहीं टूटे। क्यों टूटेंगे? आजमाइश लंबी हो सकती है। सच, सच को वो कहते हैं ना, झूठ सच को परेशान कर सकता है, पराजित नहीं कर सकता। जीतता सच ही है और सच अपने आप में ताकत है। हमारी स्ट्रेंथ वही है, मेरी फैमिली की स्ट्रेंथ वही है, सच। हम जो हैं, जैसे हैं, हम यही हैं। मेरे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह आज की, आज की तारीख़ में उसका बहुत बड़ा करम है कि सब अपने अपने एक अच्छे मकाम पे हैं। लेकिन आप कभी मेरे घर आए, मेरे घर आने के बाद आप देखिए कि मेरे बच्चे जो भी हैं, स्टार हैं, जो भी हैं, वो दरवाजे के बाहर हैं। जब वो अंदर एंट्री करते हैं तो वो सिर्फ मेरे बच्चे हैं। वो शीज़ान है, वो शफ़क़ है, वो फ़लक है। शीज़ान के ऊपर चप्पल पड़ती है आज भी। <laughs>
तीनों महिलाओं से कि एक ही से?
आ, तीनों से पड़ती है।
तीनों से?
हाँ
इस घर में मर्दों की नहीं चलती।
क्या शीज़ान जो उस पर बीती खुल्लम खुला आपके सामने रोते थे?
बिल्कुल। आज भी जो बीती है वो तो छोड़िए, उससे पहले भी जो हमारी लाइफ का रहा है पार्ट, उसके अंदर भी अभी भी कभी भी ऐसा होता है, आप रो, जो बोलना है बोलो, कोई जज नहीं करेगा। हमारी फैमिली में यही एक अच्छी बात है कि हम जज नहीं करते किसी को भी।
पर जब एक सेक्शन होता है जो आपको जज करता है,
हम्म,
उससे आप अफेक्टेड होते हो कि नहीं होते हो?
बिल्कुल नहीं,
इस दौरान बिल्कुल अफेक्ट नहीं हुए थे?
बिल्कुल नहीं। मैं पूरी ज़िंदगी जज करने वालों से, ऐसे जज करने वालों से, सो कोल्ड, मैं और मेरी फैमिली कभी इफ़ेक्ट नहीं होते। अगर इफ़ेक्ट होते तो आज हम यहाँ नहीं होते।
जब शीज़ान कुछ समय के लिए नहीं थे आप लोगों के साथ उस वक्त, तो शफक, फलक और आप डेली एक जंग बाहर भी लड़ रहे थे। ये तीन महिलाओं ने एक साथ मिलकर वो क्या किया आपस में एक दूसरे को मोटिवेट करने के लिए, एक दूसरे को बोलने के लिए कि देखो सब ठीक हो जाएगा? क्या हो रहा था आप तीनों के बीच?
एक साथ बहुत सारी लड़ाइयाँ चल रही थी, इमोशनली, फिजिकली, फाइनेंशियली। सबसे बड़ी लड़ाई सबीर, जो ऑटिस्टिक है, उसको संभालना बहुत डिफ़िकल्ट हो गया था, बहुत डिफ़िकल्ट, क्योंकि उसके क्वेश्चन का आंसर देना हमारे बस में नहीं होता था। वो शीज़ान की फ़ोटो लेके हमेशा रोता रहता था और वो पूछता था भाई कब आएंगे। हम सुबह निकलते थे और वो हमसे कहता था कि आप शाम को भाई को लेकर आओगे। हम उसको यकीन दिलाते थे कि हम शाम को लेकर आएंगे, बट घर आने से पहले हमें उसको फेस करना बहुत बड़ी जंग लगता था कि अब आज उसको क्या जवाब देंगे। तो ये पार्ट मुझे लगता है हमारी इस जर्नी का सबसे डिफ़िकल्ट पार्ट था। बाकी तो जो पार्ट थे वो हमने हिम्मत के साथ हमने किए हैं, क्योंकि हमें एक ही यकीन था, हम सच्चे हैं, हमने कुछ नहीं किया, उसने कुछ नहीं किया, तो ठीक है, जो चीज़ें हो रही हैं होने दो, जीत तो सच की ही होगी।
तो जब शीज़ान वापस आया, आहान का क्या रिएक्शन था फिर?
वो आने के बाद भी रो रहा था, वो इतना डरा हुआ था और अब भी वो इतना डरा हुआ है कि अगर वो घर से कहीं निकल के जाता है तो वो उसको दिन में जितनी देर तक वो घर नहीं पहुंचता, वो इतनी देर में उसको वीडियो कॉल करता है, आप कहाँ पे हो। उसके दिमाग पे उस चीज़ का सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट हुआ है। शीज़ान तो छोड़िए, शब्बी तो छोड़िए, खैर मेरे घर में डॉग्स हैं, हम लोग पेट लवर हैं और चार डॉग्स हैं मेरे घर में।
जी।
जिन दिनों में शीज़ान नहीं था उन दिनों में वो डॉग भी एक बार भौंके नहीं, उन्होंने खाना छोड़ दिया था। एक शीज़ान का, शीज़ान को जो बहुत ज़्यादा प्यार करता है और जिसको शीज़ान बहुत प्यार करता है, बनी, जो मेरे घर का सबसे बड़ा बच्चा है, जो बाकी के हैं वो उनका फादर है, मतलब डॉग्स की भी फैमिली है हमारे घर में, फादर है और उसके सारे बच्चे हैं, वो भी हमारे साथ ही रहते हैं।
हम्म।
तो उसने तो दरवाज़े पे सत्तर दिन तक वो दरवाज़े पे था, उसने रूम में नहीं गया, वो बेड पर नहीं सोया, वो बेड पे सोता था शीज़ान के साथ, सत्तर दिन में वो बेड पे नहीं सोया।
दरवाजे पे फर्श पे सोया, और जब वो आया तो उसके साथ सोया, और अब वो उसको नहीं छोड़ता।
तो Twitter में मैं देख रहा था और फलक ने अभिषेक को जनानी कहा,
हम्म। हम्म।
तो बहुत से लोग जो अभिषेक के फैंस हैं, लोग कह रहे थे कि फलक को ऐसी चीजें नहीं कहनी चाहिए थी अभिषेक के बारे में।
हम्म। हम्म।
आपको लगा फलक गलत थी?
पहली बात तो ये है कि ज़नानी जो है ये उर्दू का वर्ड है, आप गूगल पे सर्च कीजिए, सर्च कीजिए।
जी जी हाँ, कर रहा हूँ, कर रहा हूँ मैं, हाँ।
हाँ, और ज़नानी औरत को कहा जाता है, औरत को।
हम्म। हम्म।
और दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वो ये है कि जिस स्पेशल कम्युनिटी के लिए उन लोगों ने बात की है, तो क्या उससे वो नफरत करते हैं?
हम्म।
उनको पॉइंट आउट कर रहे हैं वो लोग। मतलब पहली बात सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो है कि जनानी का वर्ड देखिए, इसका मीनिंग देखिए।
हम्म।
आप गूगल पे सर्च कीजिए इसका, इसका क्या मीनिंग आ रहा है।
देख रहा हूँ, हाँ। स्त्रीलिंग बोलते हैं बेसिकली।
स्त्रीलिंग बोलते हैं।
जी।
आप चाहें तो आप कैमरे पे भी दिखा सकते हैं, जो लोग देख रहे हैं वो गूगल पे सर्च कर सकते हैं।
हाँ, नहीं। हम्म।
तो जनानी इट मीन्स औरत, उसका कहने का था एक औरतों की तरह बातें कर रहा है। उसने स्पेशल कम्युनिटी जो ये लोग बोल रहे हैं, जिनके लिए बोल रहे हैं कि ऐसा कहा वैसा कहा, तो क्या वो लोग इंसान नहीं है? आप उन लोगों से नफरत करते हो? आप उन लोगों को क्या, आप उन लोगों को क्या कहना चाहते हो कि वो हमारे जैसे नहीं है? भाई हम उनको एडमायर करते हैं, उन लोगों को हम एक्चुअली एडमायर करते हैं, क्योंकि हम उनके जैसे हैं, वो हमारे जैसे हैं, इंसान हैं वो लोग। आप तो ये बात इस तरीके की बात करके आप उनको गाली दे रहे हो, फलक ने नहीं दी है, आप उनको दे रहे हो।
दूसरा इंसिडेंट हुआ, अब्दू रोजिक ने शायद इग्नोर किया फलक को। आपको मालूम है वो इंसिडेंट हुआ था?
आ, नहीं, मुझे नहीं मालूम।
हाँ, तो अब्दू ने इग्नोर किया फलक को और ये सोशल मीडिया पे आया है।
अच्छा,
आ, आपने देखा वो?
हाँ मैंने देखा अब्दू रोजिक जब आया था, आ, लेकिन मुझे ऐसा तो नहीं लगा कि उसने कहीं पे इग्नोर किया है।
हम्म। ठीक है, फिर वो शायद जब वो एंटर कर रहे थे उस वक्त।
किस किस जगह पे इग्नोर किया एग्जैक्टली? नहीं, इग्नोर नहीं किया। मुझे लगता है अब्दू रोजिक उस टाइम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था वहाँ पे, और उसके लिए सब लोग नए थे, और उसका एक बहुत पुराना दोस्त जो कि jad hadid है, हाँ, तो वो उसको लेके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था।
हाँ जी,
तो और फलक भी एक साइड खड़ी हुई थी, तो मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा कि उसने इग्नोर किया है। टू बी फ्रैंकली मुझे नहीं लगा।
इनफैक्ट वापस Twitter पे लोग कह रहे हैं कि फलक ने अभिषेक और उनकी माताजी के रिलेशनशिप के बारे में बोला है, जहाँ वो कहती है कि यार तुम लोग ये वही बच्चे जो सिर्फ मदर्स डे पर कंटेंट के लिए मदर्स डे विश करते हैं, फोटो पोस्ट करते हैं और उसके बाद यार मम्मी जाने दो ना यार कहते हैं।
नहीं, उसने पर्टिकुलर अभिषेक को या उसकी मदर को टारगेट नहीं किया है। उसने एक कॉमन चीज़ बोली है, क्योंकि जैसे कि मैं देख रही हूँ वहाँ पे पूजा जी भी हैं जो काफ़ी सीनियर हैं और आप हम उनको कौन नहीं जानता है, उनको सब जानते हैं कि वो एक बहुत बड़ी हस्ती हैं, रिस्पेक्टेबल हैं, वो हैं, उनके फादर हैं। तो एक बात करने का ना तरीक़ा होता है हर किसी का, लड़के हैं या लड़की है डजेंट मैटर, अगर लड़की भी है तो उसको भी लड़कों से एक इज्जत से अच्छे से बात करनी चाहिए और लड़का है तो उसको भी करनी चाहिए। तो मे बी कि शायद वहाँ पे कुछ ऐसा हुआ है कि जहाँ पे उसका टोन ऊपर हुआ होगा, अभिषेक का कुछ ऊपर नीचे हुआ होगा, तो जिसकी वजह से उसने ये चीज़ बोली होगी। अदरवाइज़ मुझे नहीं लगता कि फलक किसी के लिए पर्सनली कोई कमेंट कर सकती है।
इनफैक्ट शफक ने कहीं कहा था कि पंद्रह किलो मुझे लूज करने को बोला था टीवी सीरियल प्रोड्यूसर्स ने।
हम्म,
और क्या ये ऐसे स्टेटमेंट जब टीवी प्रोड्यूसर्स उनसे कहते हैं, क्या वो मेंटली उनको हिला देता है?
बहुत, ये किसी को भी हिलाएगा, ये किसी को भी हिलाएगा, बिल्कुल कहा जाता है, ये किसी को भी हिलाएगा और किसी को भी ये राइट नहीं बनता है।
ये एक्चुअली बॉडी शेमिंग कहा जाता है।
और हमारी, मतलब नॉट मेरी, आप लोगों की इंडस्ट्री जो इतनी ओपन माइंडेड है, ये लोग ऐसा बोल भी कैसे सकते हैं? मुझे नहीं समझ में आती ये चीज़। लेकिन ये मेंटली बहुत बड़ा हैरेसमेंट है, टॉर्चर है और शफक के साथ ये हो रहा है। उसको बहुत सारे हेल्थ इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से वो अपने वेट को कंट्रोल नहीं कर पा रही है। वो बहुत मेहनत कर रही है, बहुत ज़्यादा कर रही है और जिसकी वजह से वो day by day day by day वो मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्ट्रॉय हो रही है। बहुत मुश्किल हो रहा है संभालना, संभाल भी रही है अपने आप को, लेकिन वो जहाँ थोड़ा सा उसका वेट लूज़ होने लगता है वहीं पे उसको कुछ और इश्यूज़ निकल के आ जाते हैं, उसकी फिर वो एक्सरसाइज रुक जाती है, तो वो सारी चीज़ें उसकी वजह से यहाँ पे ये चीज़ें हो रही हैं, तो ये गलत है, ये नहीं होनी चाहिए, ये बहुत गलत है ये,
और ये मैं भी मानता हूँ बहुत गलत है, स्पेशली ऊपर वाले ने हमें बनाया है, हम लोग को एक हर इंसान को एक्सेप्ट करना है, लंबा हो छोटा हो जैसे भी हो।
बिल्कुल। देखिए विद्या बालन जी हैं, क्या उनको काम नहीं मिल रहा है?
बहुत काम मिल रहा है।
हुमा आ, क्या हुमा कुरैशी हैं, क्या उनको काम नहीं मिल रहा है?
कुरैशी,
क्या वो खूबसूरत नहीं दिखती हैं? क्या वो प्यारी नहीं दिखती हैं? तो ये एक जो आपने अपना माइंड ऑफ स्टेट जो भी बोलते हैं वो बनाया हुआ है, एक्चुअली जो भी बोलते हैं वो बनाया हुआ है कि आपको आपकी बस ये आपकी फिगर रहनी चाहिए 26 और क्या है वो 36 है और क्या है, आप बताइए ना मुझे क्या है वो।
मेरी शादी इतने साल हो चुकी कि मैं भूल गया हूं। दस साल हो गए शादी के, आप उस इंसान से पूछ रहे हो जो ये सब भूल चुका है।
तो टैलेंट का टैलेंट का इससे कोई लेना देना नहीं है।
Thirty six twenty four thirty six
फाइनली आपको याद, इसका मतलब आपको पता है।
सोचना पड़ा। <laughs> अरे हाई फाइव तो दो।
नहीं, छुपे रुस्तम है आप। <laughs>
अच्छा, लोगों का ये भी कहना कि वो pooja bhatt से बहुत इन्फ्लुएंस्ड है फलक, तो कभी कभार वो भावना में खो जाती है pooja bhatt के थिंकिंग पर।
नहीं, वो आ, क्योंकि वो खुद वैसी ही है और pooja bhatt भी मुझे लगता है वो जो वो हैं वो इतनी बोल्ड हैं, उनका जितना उनके बारे में मैंने अभी तक जितना सुना है, जितना पढ़ा है, क्योंकि pooja bhatt आज से नहीं है, वो बहुत टाइम से है और उनको कौन नहीं जानता, नेशनल इंटरनेशनल उनको कौन नहीं जानता उनको, तो वो खुद भी वैसी ही बोल्ड हैं, जैसी कि फलक है, वो जैसी दिखती है वो वैसी ही है।
हम्म, हम्म,
तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है किसी के साथ कनेक्शन होने के लिए, सिमिलर पर्सनालिटी है दोनों की, तो इसीलिए दोनों का कनेक्शन बहुत स्ट्रांग वहाँ पे बन रहा है, जो लोगों से आई थिंक हजम नहीं हो रहा है, मैं यही बोलूँगी।
सिमिलर पर्सनालिटीज आपके अनुसार है। सिड के का अंगार, ठीक है, अंगार वाले सवाल। जब आप pooja bhatt को देखती है स्क्रीन पर तो क्या सोचती है? आपको लगती है कि वो बोल्ड है, आपको लगती है कि वो लीडर टाइप्स है, क्या सोचती है उनके बारे में? ठीक है, pooja bhatt
वो बहुत बोल्ड है, इंडिपेंडेंट है, अपनी बात को बहुत खुल के रखती हैं बिना किसी से डरे। एक्चुअली मैं उनके अंदर खुद को देखती हूँ।
हाँ,
यस,
इनफैक्ट आज के जमाने में जब लोग बेबाक बात करते हैं, वो एक्चुअली बहुत सालों से ही करते आई हैं Pooja ji. Okay, next, cyrus broacha.
उनको तो खाना और खाना और खाना, <laughs> उनकी उनकी लाइफ की अभी मुझे लगता है सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो खाना ही है, जिससे मैं बस उनके अलावा उनको कुछ नहीं चाहिए।
बस ऊपर वाला खाना देते रहो मेरे भाई को।
तो प्लीज़ बिग बॉस और ऊपर वाले उनको खाना प्लीज़ पहुंचाते रहो।
akanksha puri,
akanksha puri, आ, देखिए मैं पर्सनली तो किसी को नहीं जानती इनमें से, लेकिन जैसा कि स्क्रीन पे मैं देख रही हूँ वो आ, अच्छा खेल रही है, ठीक है, कुछ ऐसा ख़ास मुझे दिख नहीं रहा है उनके करने में, ठीक है, हर इंसान की अपनी एक पर्सनालिटी होती है जो कि मैं आपको बोल रही हूँ।
नहीं जो आप देख रही हैं स्क्रीन पर,
तो यहाँ पे ज़्यादातर लोग जो हैं वो अपना माइंड सेट करके ही आते हैं कि उन्होंने पूरे के पूरे एपिसोड जो हैं, पूरे शोज़, नॉट एपिसोड, अभी तक के जितने सीज़न हैं शायद घोल के पिए हुए हैं अच्छे से। और akanksha puri रियलिटी शोज़ करती हैं तो उनको एक्सपीरियंस भी है, तो वो अपने हिसाब से खेल रही हैं। कल का जो उनका टास्क था जिसमें उन्होंने वो किस किया था, तो वो ओटीटी है या टीवी है, वो जब मैंने खुद ने भी देखा तो मुझे वो अच्छा नहीं लगा।
आपकी अपनी एक सोच होती है, खेल है, I know हर कोई वहाँ पे खेलने गया है, वहाँ पे कोई रिश्ते बनाने नहीं गया है, लेकिन वो खेल की भी एक डिग्निटी होनी चाहिए ना, एक दायरा होना चाहिए ना। आप एक टास्क के लिए उसको क्रॉस कर दिया और फिर वो बोल रही हैं कि वो दस-दस एक्टर के साथ, को एक्टर के साथ ये सारे सीन होते हैं, तो ठीक है, उनकी अपनी लाइफ है, उनकी अपनी सोच है, वो अपने तरीके से, हर इंसान यहाँ पे इंडिपेंडेंट है, तो मैं किसी पे ऐसे कोई कमेंट ही नहीं करना चाहूँगी।
jad hadid,
देखिए जैड हद-, हदीद को तो मेरी बेटी ने ऑलरेडी भाई बना दिया है, क्योंकि फर्स्ट डे से वो फर्स्ट डे ही उन्होंने बोल दिया था कि you are looking five years old, तो वहीं पे मुझे समझ में आ गया था कि भाई ये इसको लाइन मार रहा है, तो मैं समझ गई कि ये
बाय गॉड कह रहा हूं मैं, बहुत चीजें मैं कभी जजमेंट्स नहीं बात करता हूं। जब मैं इस बंदे को देखता हूं यार, हर जगह फील्डिंग, हर जगह, बाबा मैं तो, मुझे टेंशन है कि मेरे साथ ना फील्डिंग करे जब वो मुझे मिले।
नहीं, लेकिन, लेकिन आप ये देखिए ना कि दिल गुर्दा चाहिए आज के टाइम में इतने हॉट बंदे को भाई बोलने के लिए, और मेरी बेटी ने वो किया है, उसको भाई बोल दिया, बहन बन गई उसकी।
हाँ। वो अरे मैं थर्टी सेकंड देखता हूं, फिर मैं पानी पीता हूं, फिर मैं देखता हूं एक और लड़की के साथ, फिर मैं, फिर मैं यू नो खांसी मारता हूँ, फिर देखता हूँ, फिर एक और, माने क्या है यार ये तो वाकई वो जो अनिल कपूर का एक लाइन होता था, व्हाट अ प्लेयर, ये वो है भाई साहब ये।
<laughs>
हाँ माने ये प्यार के देवता हैं, जिसको प्यार नहीं भी चाहिए उनको प्यार दे देते हैं,
उनको प्यार दे देते हैं, राइट राइट, बट इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग।
जी हाँ, इंटरेस्टिंग
हाँ,
फुकरा इंसान अभिषेक,
अभिषेक बहुत अच्छा है, आ, बहुत अच्छा है अभिषेक। उसके अंदर उसकी फैमिली के बारे में मैंने जितना देखा है, जितना जाना है, कोई, अ, मुझे ऐसी चीज़ लगी नहीं है कि वो बदतमीज़ है या उसको किसी की रिस्पेक्ट करनी नहीं आती है, वो सब कुछ है। लेकिन, अ, क्या है कि बिग बॉस का घर है, वहाँ पे सिचुएशंस ऐसी क्रिएट हो जाती हैं कि इंसान ना चाहते हुए भी वो, अ, कर देता है जो उसको नहीं करना चाहिए, उसको बाद में रियलाइज़ होता है कि मुझसे ये हो गया। तो अच्छा खेल रहा है, बहुत अच्छा खेल रहा है।
manisha rani,
manisha rani बहुत स्वीट है, लेकिन मैंने अभी एक चीज़ बोली है ना कि ये, अ, लोग, ये लोग बिग बॉस को पानी में घोल के अच्छे से पी के आए और उन्होंने डकार भी नहीं मारी है अभी तक, तो वो बहुत अच्छे से पी के आई है, उनको पता है कि उनका ये कंटेंट है।
हाँ।
फलक के पीछे से उन्होंने बिचिंग करती हैं, फलक की चीज़ें यूज़ करती हैं। बहन manisha rani प्लीज़ फलक की जो शॉल पहन रही हो वो ना पहनो खुदा के लिए, सीरियसली मुझे बुरा लगा, क्योंकि आप खुल के सामने नहीं आ रहे हो, आप बोल रहे हो फुटेज फुटेज फुटेज, यहाँ कोई और इतना फुटेज का भूखा नहीं जितना मैंने manisha rani को फुटेज का भूखा देखा है। मैंने सीरियसली किसी और को नहीं देखा इतना।
तो वो अपना गेम खेल रही है, बहुत अच्छे से खेल रही है, नॉट डिग्निटी, अपनी जगह पे आके अपने ही तरीके से अपने ही अंदाज में वो अपना गेम खेल रही हैं।
बेबिका।
बेबिका बहुत अच्छी है, मुझे बहुत अच्छी लगी वो। वो जैसी है वो वैसी ही है, उसको परवाह नहीं है कि किसी को बुरा लग रहा है किसी को अच्छा लग रहा है, डजेंट मैटर। वो लड़की मुझे एक्चुअली बहुत अच्छी लगी, रियल पर्सनालिटी।